बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। रमज़ान में जब हम इफ़्तार करते हैं तो उसमें एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो होती है वो पापड़ी होती है छोलों पे, छोलों के ऊपर डालने के लिए। आज मैंने इसी का ही इंतख़ाब किया है। बहुत बेहतरीन बाज़ार से घर में बन के तैयार होती है। आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ढाई सौ ग्राम मैदा लिया है, उसमें एक चम्मच के करीब नमक डालेंगे, यानी कि फाइव ग्राम्स। एक चुटकी के करीब अजवाइन डाल देंगे और तीन चम्मच के करीब मैंने इसमें ऑयल डाला है। आप इसमें पिघला हुआ घी भी डाल सकते हैं। अगर इसमें ऑयल की मिकदार सही रहेगी तो बहुत परफेक्ट पापड़ी घर में बन के तैयार हो जाएगी। देखिए, मैं इसको मुट्ठी में बांध रही हूँ तो ये मुट्ठी की शेप में आ रहा है और जब मैंने इसे नीचे डाला है तो ये भुरभुरा होकर नीचे गिर गया है। इतना ही ऑयल हमें चाहिए, ये तकरीबन पंद्रह ग्राम के करीब ऑयल होगा। अब इसको हम एक नॉर्मल आटे की तरह से गूँध लेंगे। गूँधने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए जिस तरह आप देख सकते हैं कि ना ये हाथ को चिपक रहा है और ना ही बर्तन को चिपक रहा है। अब इसके ऊपर मैं ऑयल ग्रीस करके दस मिनट के लिए रख दूँगी। इस वक्त आटा बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। जो ऑयल प्याली में बचा था मैंने उसी से ही इसको ग्रीस कर दिया है। इसको पंद्रह मिनट का रेस्ट दे देंगे तो ये परफेक्ट हो जाएगा। तकरीबन पंद्रह मिनट के बाद आटा हमारा परफेक्ट हो चुका है। अब मैं इसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करूँगी। एक पेड़ा ले लेंगे हम इसमें से और उसको बेल लेंगे। बिल्कुल जैसे आम पराठे की तरह से हम पेड़ा बेलते हैं उसी तरह से इसको बेलेंगे। इसको बड़ा करने के बाद इसकी थिकनेस चेक कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए। अब इसको किसी कटर से गोल शेप में काट लें। कटर ना हो तो किसी जार का ढक्कन ले लें या कोई स्टील का ग्लास ले लें। जो शेप और जो साइज़ आप रखना चाहें वो रख लें। वैसे बाज़ार में इसी साइज़ की मिलती हैं तो मैंने इसी साइज़ की इसको काटा है। अब हम इसको कांटे से इस तरह से इसमें निशानात लगा देंगे, वरना ऑयल में जाके इसने गोलगप्पा बन जाना है। ऑयल मैंने रख दिया था गर्म होने के लिए। इसमें हम एक स्टिक डाल के देखेंगे। स्टिक के किनारे पे बबल्स बनने शुरू हो गए हैं, तो इसका मतलब है कि ये परफेक्ट ऑयल टेम्परेचर है इस वक्त। ये मीडियम हीट पे रखा हुआ है। जैसे ही मैंने इसमें कचौरियाँ डाली हैं, आप देख सकते हैं कि ये ऊपर आनी शुरू हो गई हैं। ये नीचे नहीं बैठी हैं। अगर ये नीचे बैठेंगे तो ये कड़क भी नहीं होंगी और इनके अंदर बहुत ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब हो जाएगा। देख सकते हैं कि जो भी जा रही है वो नीचे से फ़ौरन के फ़ौरन तैरती हुई ऊपर आ रही है। ये टेम्परेचर होना चाहिए ऑयल का, ये परफेक्ट टेम्परेचर है। अगर इससे कम होगा तो कचौरियाँ ख़राब ही हो जाएंगी समझें, और अगर ज़्यादा होगा तो वो ऊपर से तो जल्दी ब्राउन हो जाएंगी लेकिन अंदर से इतनी खस्ता और करारी नहीं रहेंगी। तकरीबन तीन से चार मिनट लेंगी ये अपना कलर चेंज करने में। जब गोल्डन ब्राउन होने लग जाएंगी तब हम इन्हें निकालेंगे।
ये देखिए, ये इसका परफेक्ट कलर है जो बाज़ार से आती हैं कचौरियाँ, उससे लाख दर्जे अच्छी हमारी पापड़ी तैयार हुई है। अब मैं इसको एक जालीदार बर्तन में रखूँगी। इसको किसी भी आपने टिश्यू पेपर पे नहीं रखना, अखबार पे नहीं रखना, इसको जालीदार बर्तन में रखना है और इसका एक्सेस ऑयल कढ़ाई में ही झाड़ देना है। अभी हालांकि ये गर्म है लेकिन कितनी खस्तगी से टूट रही हैं। बाज़ार से बहुत ज़्यादा बेहतर और बहुत ज़्यादा सस्ती घर में बन के तैयार हुई हैं। इनको आप निकाल के थोड़ी देर के लिए रख दें जब तक ये ठंडी हो जाती हैं। जब ये ठंडी हो जाएंगी तो आप देख सकते हैं कि इसमें ज़रा सा भी ऑयल नहीं है। मैंने इनका ऑयल बहुत अच्छी तरह से कढ़ाई में निकाल दिया था। अब आप इनको स्टोर कर लें। ये रूम टेम्परेचर पे तकरीबन दो महीने तक एयर टाइट बैग में स्टोर हो सकती हैं। बस ये है कि इनमें हवा ना जाए। ये मैंने अभी बनाई हैं, कल बनाई थी, आज वीडियो अपलोड कर रही हूँ। ये रमज़ान तक चलने वाली हैं। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।